बड़ी ख़बर है कोरुना से जुड़ी हुई दूसरी लेहर का कहर कम होते ही आगामी चुनाओं की सियासी तपिश बढ़ते ही गाज़ेपूर बॉर्डर पर हल्चर पर गए एक बार फिर से किसानों का जमावड़ा यहां पर शुरू होने लगाए और कृशी कानूनों को व गाज़ीपूर बॉर्डर पर बढ़ने लगा है किसानों का जमावड़ा है बुलन शहर से बड़ी संख्या में किसान बॉर्डर पर पहुंचे है रोजाराइन की संख्या बढ़ रही है लोकल इंटेलिजिन्स की नजर इस पर और जानकारी के लिए रुप करते हैं हमारे समगता शक्ति सिंह हमारे साथ गाज़ीपूर बॉर्डर से आहिं जुड़े हुए है शक्ति बताएगा कल से पहुआ है चिसानों के पहुंचने का सुल्सिला शुरू हुआ यहां पर कितनी संख्या में किसान है और क्या रणडीति अब आगे के लिए बनाई जा रही है किसानों की अगर रंडिती की बात करें तो किसानों का साफ तोर पर एक है ना इस है महीने से ज्यादा का वक्त हो गया और हम यहां शांत तरीके से बैठे हुए हैं अब रही संक्या की बात अब संक्या किसानों ने बढ़ानी शुरू कर दिये किसानों ने एक बार फिर हुंका किसान आएंगे क्योंकि कुरोना काल चल ला था इसमें गाडलान का पालन करा किसानों ने और यहां केवल बेड उतने ही लोग रुके जितने की यहां जरूरत थी अब संख्या बढ़ेगी और किसानों ने दुबारा हुंकार बढ़ने शुरू कर दिये लेकिन जिस तरह से किस किसान लिसमाने उतैująर नहीन किया किसान के यह पकस में ही नहीं है आम जिद्णा के ब लंए तो किसानों की बात सरकार क्यों नहीं सुन्ती वांपर वाँ पर पक्का निर्मान हो रहा है अभी हम देख रहे हैं वहां पर नलवा पर निर्मान करें जैसा प्र सकरीटा रहे हैं। तो क्या इसकी अनुम्मती है वहाँ पर आंदोलनत किसानों को में यहाँ बैठना मुश्किल होता तो इसलिए यहाँ पर जो टोले लिखाएं यही बात अपने राकिश टिकेट से पूछी तो राकिश टिकेट नहीं तो यहाँ पर बैठने की अनुमती नहीं है लेकिन हम यहाँ पर बैठेंगे और आप यह बताईए कि आप पर देख निकल जाएंगे किसी और देश में शरण ले लेंगे इस किसान के लिए कानून बने हैं सारे इस किसान के लिए कानून बनाए गए हैं तो उन्हें हालो क्यों नहीं किया जाता इस किसान के लिए कानून बनाए सुप्रिम कोर्ट ने के चोज़े दिन में करने का भ जो विशेह किसान अपने साथ लेकर चल रहे हैं वो जस्के तस्बने हुए हैं और आप तो वहाँ पर जो निर्मान कारे हैं उनको और पक्का करके किया जा रहा है मतलब मनसूबे साफ है कि लंबे वक्त तक यहाँ पर टिकर बैठना है बहुत शुक्रिया शक्ति